सबी काम संतूलित होगा, सब मिल करके काम करेंगे, कोई छोटा, कोई बड़ा नहीं है, जिसको जो दाई तुम मिला है, उसको गंबीरता से प्रदेश के हित में काम करेंगे, प्रदेश को आगे बढ़ाएंगे, जिसको जो विभाग मिला, जो जुम्मेदारी मिली, उसको मिल करके काम करेंगे कोई बात नहीं एक ही बात है मुख्य मंत्री जग्दीश देवडा को डॉक्टर मोहन यादो मंत्री मंदल में फिर से वानिज्य और सांखिके विभाग का दाई तो मिला है देवडा अपने पुराने मंत्री पद पर ही डॉक्टर मोहन यादो मंत्री मंदल में काम करेंगे एक बार फिर से वित मंत्री का दाई तो मिलने के बाद उपमुख्य मंत्री जग्दीश देवडा ने मंदसौर में मीडिया से बाचित करते हुए कहा कि जिसको भी जो दाई तो मिला है वो सब मिलकर काम करेंगे मध्यप्रदेश के विकास और कर्ज के स्थिपर बोलते हुए जग्दीश देवडा ने कहा कि जो भी कर्ज ले रही है उसे प्रदेश के विकास कार्यों में लगा रही है कॉंग्रिस केवल जूठे आरूप लगाती है उन्होंने दस साल के शासनकाल में कुछ नहीं किया 15 महीने के शासन में कुछ नहीं किया प्रदेश में एक बार फेर कोरोना की दस तक कुले कर उप मुख्यमंत्री जगदीश देवडा ने कहा कि सरकार पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है सबी काम संतूलित होगा सब मिल करके काम करेंगे कोई छोटा कोई बड़ा नहीं है जिसको जो दाई तुम मिला है उसको गंबीरता से प्रदेश के हित में काम करेंगे प्रदेश को आगे बढ़ाएंगे जिसको जो विभाग मिला जो जुम्मेदारी मिली उसको मिलजूल करके काम करेंगे कई मुख्यमंत्री जी के नेत्रत तुम ही काम कर रहे है डक्टर महुन यादाव जी भी अनुगावी हैं लंबे समय से काम कर रहे हैं जो विभाग उनके पास है वो भी काम के ही हैं सब मिलके करेंगे आपको फिर से एक बार वित्रमंद्री का जायत मिला है प्रदेश की आर्टी किस्थिती और प्रदेश का विकास जितनी ज़्यादा मजबूत हो सकते उसको बहतर से बहतर हम करेंगे और सब इस प्रदेश को आगे बढ़ाने में वित्तो विभाग या जितने विभाग हमारे पास आये हैं क्या-क्या हम अच्छा कर सकते हैं बहतर कर सकते हैं वो प्रदेश के हित्त लिए करजा हमेशा होता ह करजा चुकाते भी हैं, नियम प्रकरिया से करजा लेते हैं, ऐसी कोई हिंदुस्तान में सरकार नहीं, कोई प्रदेश की जो करजा नहीं लेती हो, करजा लेना बुरा बुरी बात नहीं है, परिवार में भी जरुत पड़ती तो करजा लेते हैं, समय पे चुकाते हैं, करजा लिया करजा लेकर के पूरे मध्यपरदेश में सडके बनाई ये सारी जनता खड़ी है सब जानती है कि किती सडके बनी कांग्रेस के समय क्या हाल था सडकों का दिगविजे सिंग जी के समय क्या हाल था दस साल विजली कैसी मिलती थी सडके कैसी थी कौन सा development हुआ करजा तो करजा लेकर के हमने विकास किये सीचाई योजनाय बनाई, तालाब बनाई, स्टाफ डेम बनाई, बड़ी-बड़ी सीचाई योजनाय बनाई कालेज बनाई, मेडिकल कालेज बनाई और कांग्रेस ने करजा लेकर के गी पीने का काम किया उन्हें करजा लिया वो कभी जंता के सामने बताए 10 साल 15 महीने ये रहे कमलनाज जी काम तो बताओ इसलिए जंता ने प्रचंड वहुमत दे करके सरकार बनाई ये आशिरवाद दिया जंता ने और लोगसभा के चुनाव में भी फिर आशिरवाद देगी ये डबल इंजन की सरकार है प्रदेश के यशश्वी प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी जी के मार्ग दर्शन में नेतरत में हम सब लोग काम कर रहे हैं इस देश को विश्व गुरू के इस्थान पर पहुंचाने का संकल्प है उस संकल्प को सब लोग पुरा करेंगे सब का साथ, सब का विकास, सब का विश्वास और सब का प्रयास इस परिकल्पना को भारती जनता पार्टी के सरकार पुरा करेंगी ये मैं आपको कह रहा हूँ पूरी मदद सरकार की तरफ से देंगे कानून अपना काम करेगा किसी को बख्षेंगे नई कड़े से कड़े कानून की जो व्योस्ता है उसका पालन करवाएगा कोरोना को लेकर कि सरकार कितनी अलर्ट है पूरी तरह अलर्ट है पहले भी इसी सरकार ने मदद की थी और अभी भी यही शरकार अलड़ है बहुत बहुत धंड़िवाई कर दो कर दो कर दो किता अलड़ बहुत बहुते हैं कर दो कर दो अपने खुब्सूरत पलों को और भी खास अपको मिलेंगे एक साथ तीन गार्डन और वेज़ फामिली रेस्टरॉन, इंडियन फूर्ड, इंडियन चाइनीज, साथ इंडियन स्विमिंग फूर्ड, विशाल पार्किंग एरिया और CCTV कैमरे से सुरक्षित कैमपस हमारा पता है कनेरदेव रोड, सागर, MP, फोन 9302290822